hrms में online APR भरना शुरू हो चुकी है। आपके डिपार्टमेंट APR डीलिंग क्लर्क द्वारा एम्प्लॉय की मैपिंग की जा चुकी है और दोस्तों आपके डीलिंग क्लर्क द्वारा भी आपकी online APR हेतु आपका पर्सनल डाटा सबमिट कर दिया गया है। जैसे ही आपका पर्सनल डाटा सबमिट होगा तो आपकी APR आपके पास सेल्फ अप्राइजल भरने के लिए आएगी और उसके लिए आपको अपना HRMS में online self appraisal भरना होगा। दोस्तों कुछ APR एम्प्लॉय के पास आएंगी और कुछ APR सीधे उनके रिपोर्टिंग ऑफिसर के पास जाएगी। किस एम्प्लॉय को अपना सेल्फ अप्राइजल भरना है, किसको नहीं भरना है, ये मैं वीडियो के एंड में बता दूंगा। सो गाइज वीडियो को एंड तक जरूर देखना है जिससे आपको पूरा डाउट क्लियर हो सके और आप सीख पाएंगे कि कैसे आपको अपना सेल्फ अप्राइजल भरना है। दोस्तों मैं हूं ravi और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jorwal tech पर। तो दोस्तों शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी वाले आइकन को ज़रूर दबाइए। तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम अपना सेल्फ अप्राइजल भरेंगे। जैसा कि मैंने इंट्रो पार्ट में बताया कि आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक रेल कर्मचारी अपना सेल्फ अप्राइजल कैसे भरे, कैसे वो HRMS में अपना सेल्फ अप्राइजल APR के लिए भरेगा। तो चलिए देखते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर।
दोस्तों सबसे पहले हम लॉगिन करेंगे HRMS में। उसके लिए हम सबसे पहले HRMS की वेबसाइट ओपन कर लेते हैं और करने के बाद हम अपना यूज़र नेम और आई पासवर्ड डालते हैं। तो मैं फ़िलहाल लॉगिन कर देता हूं एक एम्प्लॉय की आईडी से। अब हम लॉगिन हो चुके हैं एक एम्प्लॉय की आईडी से। दोस्तों सबसे पहले आपको इस रोल वाले ऑप्शन पर जाना है। आपको यहाँ से ये रोल वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से रोल चूज करना है ई का। या तो आपके में बाय डिफॉल्ट ई रोल रहेगा, अगर आपके में ई रोल नहीं है तो आपको ई लेना है और ई का मतलब होता है एम्प्लॉय, यानी कि आप जैसे ही ई रोल सेलेक्ट करेंगे तो आप एम्प्लॉय के रोल पे स्विच हो जाएंगे। तो यहाँ से जैसे ही आप ई पे जाएंगे उसके बाद आपको आना है APR वाले ऑप्शन पर। दोस्तों मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ, ये हमें APR वाले ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पे हम APR पे क्लिक करेंगे और करने के बाद आपको सेल्फ अप्राइजल वाले ऑप्शन पर जाना है। सेल्फ अप्राइजल पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने ऐसी स्क्रीन खुल के आएगी। इसमें सबसे पहला ऑप्शन आएगा पर्सनल इंफॉर्मेशन का। यहाँ पे आपके डीलिंग क्लर्क द्वारा जो भी आपका डाटा भरा गया है वो आपको दिखाएगा और दूसरा आएगा सेल्फ असेसमेंट का। तो दोस्तों आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन में आपका डाटा देख लेना है कि जो आपके डीलिंग क्लर्क ने आपका डाटा भरा है वो डाटा आपका सही है या नहीं है। यहाँ पे आप अपना नाम, डेजिग्नेशन, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपके पे लेवल, बेसिक पे और आपका डेट ऑफ अपॉइंटमेंट और प्रेजेंट ग्रेड में आप कब से काम कर रहे हो, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपकी कम्युनिटी, ये सब कुछ आपके सामने भरा हुआ रहेगा। यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपका डाटा जो डीलिंग क्लर्क ने भरा है वो सही है या गलत है। उसके बाद आपको सेल्फ असेसमेंट वाले ऑप्शन पे आना है। यहाँ पे आने के बाद देखिए ये फॉर्म हमारे सामने खुल के आया और इसमें हमें कुछ भरना होगा। यदि आपका पर्सनल इंफॉर्मेशन गलत है तो आप इस सेल्फ असेसमेंट वाले ऑप्शन पे आके यहाँ से रिटर्न भी कर सकते हैं। तो हम अब हम भरते हैं दोस्तों सेल्फ असेसमेंट। दोस्तों अब हम एक किसी कर्मचारी का सेल्फ असेसमेंट भरेंगे। यहाँ पे आपको अपना सेल्फ असेसमेंट भरना है, तो उसके लिए आपको ब्रीफ डिस्क्रिप्शन ऑफ ड्यूटीज, यानी कि मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, ये आपको ब्रीफ डिस्क्रिप्शन ऑफ ड्यूटीज यहाँ पे दिखा रहा है। इसमें आपको आपने जो पिछले एक साल में जितना भी वर्क किया है वो वर्क आपको यहाँ पे डालना है। और नीचे आपको ये पीरियड दे रखा है, इसको आपको नहीं छेड़ना है, ये बाय डिफॉल्ट आपका एक साल का पीरियड रहता है। उसके नीचे आपको कोई भी स्पेशल अचीवमेंट आपने प्राप्त किया है, कोई अवार्ड वगैरह या कोई और भी ऐसा आपने वर्क किया है जो आप एक अचीवमेंट है, तो उसको आप यहाँ पे डाल सकते हो। उसके नीचे आपका प्रॉपर्टी रिटर्न का ऑप्शन है, तो आपने कोई प्रॉपर्टी रिटर्न सबमिट किया है तो उसके उसमें यस करना है, नहीं किया तो नो, और अगर आप नॉट एप्लीकेबल है तो यहाँ पे नॉट एप्लीकेबल कर सकते हो और यहाँ पे आप रिटर्न का रिमार्क दे सकते हो यदि आप रिटर्न करना चाहते हो तो। तो चलिए दोस्तों हम थोड़ा सा भर देते हैं। दोस्तों आपको यहाँ पे अपना ब्रीफ डिस्क्रिप्शन लिखना है अपनी ड्यूटीज का। तो जैसे मैंने यहाँ पे अपनी मेरी खुद की ड्यूटीज यहाँ पे भर दी है। उसके बाद इस पीरियड में आपको कुछ नहीं करना, ये एज इट इज रहेगा। यहाँ पे आप अपना कोई भी स्पेशल अचीवमेंट आपको मिला है तो वो भरना है। भरने के बाद प्रॉपर्टी रिटर्न की डिटेल आपको सबमिट करनी है कि आपने प्रॉपर्टी रिटर्न टाइम पे सबमिट किया है या नहीं किया है। उसके बाद आपको इस सबमिट बटन पे जाके सबमिट करना है, यानी कि आपको इस वाले बटन पे जाके सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स आएगा, इस पर आप यस करेंगे। करने के बाद आपसे ये ट्रांजैक्शन ओटीपी पूछेगा, यहाँ पे आप अपना ट्रांजैक्शन ओटीपी डालेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपकी APR चल जाएगी आपके रिपोर्टिंग ऑफिसर के पास। देन इसमें रिपोर्टिंग ऑफिसर अपना असेसमेंट भरेगा और भेज देगा आगे रिव्यूइंग ऑफिसर के पास।
तो दोस्तों इतना सा काम आपको करना होगा अपनी सेल्फ अप्राइजल भरने के लिए। दोस्तों आपने पिछले साल का जितना भी काम किया था वही आपका अचीवमेंट है, वही आपको अपने सेल्फ अप्राइजल में भरना होगा। दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं कि किन किन एम्प्लॉय को सेल्फ अप्राइजल भरना है और किन को नहीं भरना है। तो दोस्तों लेवल वन से लेके और लेवल फाइव तक जो भी एम्प्लॉय काम करते हैं, यानी कि ग्रेड पे 1800 से लेकर ग्रेड पे 2800 में जितने भी एम्प्लॉय वर्क करते हैं, उनकी APR सीधे उनके रिपोर्टिंग ऑफिसर के पास जाएगी।
ठीक है। और जो एम्प्लॉय लेवल सिक्स से लेके लेवल एट तक, यानी कि जीपी बयालीस सौ से लेके और जीपी अड़तालीस सौ तक में जितने भी एम्प्लॉय काम करते हैं उनकी APR उनके खुद के पास आएगी और वो अपना सेल्फ अप्राइजल भरेंगे। आरपीएफ के केस में ये थोड़ा उल्टा है। आरपीएफ में सीधी APR उनके रिपोर्टिंग ऑफिसर के पास जाती है किसी भी लेवल के लिए। तो आई होप दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव होगा, इसमें आप सीख गए होंगे कि आप अपना सेल्फ अप्राइजल कैसे भर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपका सेल्फ अप्राइजल भरने के बाद या आपकी APR रिपोर्टिंग ऑफिसर के पास जाने के बाद रिपोर्टिंग ऑफिसर कैसे उस APR में असेसमेंट करेगा, कैसे उसको फिल करेगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।